मैंने बेस्ट कॉटन प्लोट लिया है 44 x 18 इंच का अभी सिर्फ बराबर पूड करोंगे बराबर फोड करने के बाद में टू इंच का गैप पर मार्ख करोंगी पर एक इंच छोड़के पर मार्ख करोंगी प्रेकिन छोड़के पर मार्ख करोंगी कि कपड़े का सेंटर पॉइंट लेगे जोनु साइट से दोड़ो इंच का मार्ख करोंगी कि दोड़ो इंच का मार्ख करने के बाद में इस तरह की से लाइन बना दूगी आपको में डाक पैंचे हाइलाइट करके रिखार हूँ आकि आपको इजली समझ में आपके अब इसमें से मैं सेंटर पॉइंट लोंगी सेंटर पॉइंट को कट करेंगी इस तरह के से क्या में आपको इस तरह करोंगी हम आपको इस दोब एदे में आपको अधिंट क्या में आपको इस तरह को बढ़ साइब तरह को इस तरह करते हूँ आपके पीछेशे पेस्ट कटन इसे पीछेशे पेस्ट कटन आपके पेस्ट कटन रशी बनाने के लिए मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक का यूज किया है तो इसे मैं फैब्रिक ग्लू की है पेस्टिंग करूंगी चोटे वलो रशी को मैं छूई ढागे की हाई उच्छे इस्टर कीच अटाइच करूंगी अब बड़े वलो रशी को इसका चैंटर पॉइंट लेकिए इसे अटाइच को रहे है अजाओने लेकिए देच्छे कि अज़े को जागे को लिगए अबड़े कुटे दो, इसे अच्छे को उची है झाल झाल